loksabha चुनाव परिणाम से पहले ये चर्चाएं थी कि किस पार्टी की जीत होगी। अब जब परिणाम आ गए तो कुछ और चर्चाएं शुरू हो गई। अब congress पार्टी के समर्थन से पहली बार सांसद बने राजकुमार रोत को लेकर राजस्थान की राजनीति में हर दिन नए नए एंगल सामने आ रहे हैं। कभी राजकुमार रोत पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और प्रदेश congress अध्यक्ष गोविंद सिंह dotasara से मुलाकात करते हैं तो कभी वो मंत्री kirodilalmeena और मुख्यमंत्री bhajanlalsharma से मुलाकात करते हैं। अब इससे कई तरह की अटकलें शुरू हो गए। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the nagari news. Bharat aadivasiparty का रुख किस पार्टी की ओर है, इसको लेकर अभी तक कोई तस्वीर साफ नहीं हुई है, लेकिन मुख्यमंत्री से मुलाकात के बाद आने वाले राज्यसभा सांसद upchunav और विधानसभा upchunav में भारत आदिवासी पार्टी एनडीए को समर्थन देगी, ऐसी चर्चाएं शुरू हो गई है। loksabha चुनाव के दौरान बांसवाड़ा डूंगरपुर loksabha क्षेत्र से अपने प्रत्याशी होने के बावजूद congress पार्टी ने भारत आदिवासी पार्टी के प्रत्याशी राजकुमार रोत को जीतने के लिए न केवल उनका समर्थन किया बल्कि उनके लिए सभाएं और रैलियां भी आयोजित की, जिसका नतीजा रहा कि राजकुमार रोत करीब ढाई लाख वोट से जीत हासिल कर loksabha सांसद बन गए। इसके बाद ये संभावना जताई जा रही थी कि भारत आदिवासी पार्टी इंडिया गठबंधन का हिस्सा बनेगी, लेकिन भारत आदिवासी पार्टी ने साफ कर दिया कि ना तो वो इंडिया गठबंधन का हिस्सा रहेंगे और ना ही एनडीए का हिस्सा बनेंगे, वो स्वतंत्र रूप से सांसद के रूप में काम करेंगे। वहीं congress पार्टी द्वारा समर्थन देने पर नवनिर्वाचित सांसद राजकुमार रोत और भारत आदिवासी पार्टी के पदाधिकारियों ने पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और प्रदेश congress अध्यक्ष गोविंद सिंह dotasara से मुलाकात कर आभार जताया। उन्होंने मंत्री kirodilalmeena से और मुख्यमंत्री bhajanlalsharma से भी मुलाकात की। मुख्यमंत्री से मुलाकात करने के बाद ये चर्चा तेज हो गई कि क्या आने वाले विधानसभा upchunav में भारत आदिवासी पार्टी के विधायक और सांसद एनडीए के प्रत्याशी को समर्थन देंगे और वो एनडीए का हिस्सा बनेंगे। हालांकि भारत आदिवासी पार्टी और नवनिर्वाचित सांसद राजकुमार रोत ने कई बार साफ किया है कि वह स्वतंत्र रूप से loksabha में भारत आदिवासी पार्टी का प्रतिनिधित्व करेंगे और वो जरूरत होने पर इंडिया गठबंधन को समर्थन भी करेंगे। इसके बावजूद भी मुख्यमंत्री से मुलाकात के बाद उनके एनडीए का हिस्सा बनने के अटकलें और भी तेज हो गए। अब क्या congress पार्टी को अपने प्रत्याशी को नजरअंदाज कर भारत आदिवासी पार्टी को समर्थन देना भारी पड़ेगा, ये देखने वाली बात होगी। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए the nagari news. शुक्रिया।